हेलो नमस्कार, मैं सतपाल पांचाल स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं डिजिटल कंप्यूटर इंस्टीट्यूट। और अभी करंट में हम सीख रहे हैं बेसिक से एडवांस Tally Prime कोर्स और ये Tally Prime कोर्स का लेसन नंबर 19 का पार्ट बी है, जिसमें हम आपको discount के बारे में जानकारी देंगे, वो भी sale Discount कि sale Discount अगर हमें यानी Tally Prime में सेल वाउचर पे यदि discount लगाना पड़ जाए तो हम किस प्रकार उसको अप्लाई कर सकते हैं। ये जितनी भी आपको ट्रांजैक्शन दिखाई दे रही है ये सभी सेल की हैं और सभी जो है discount से संबंधित हैं। तो इन ट्रांजैक्शन को हम Tally Prime में कैसे करेंगे वो इस लेसन में, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि discount जो होता है दो प्रकार का होता है। वैसे मैं लास्ट वीडियो में ये चीज़ बता चुका हूं आपको, trade discount, cash discount. Trade discount bulk quantity पे लगता है और cash discount जब नगद की एंट्री हम कोई करते हैं परचेज पे तो उस टाइम दोनों व्यापारियों की अंडरस्टैंडिंग से ये लगता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि Tally Prime के अंदर एंट्री करने के लिए हम तीन प्रकार से discount को अप्लाई कर सकते हैं। पहला है कि परसेंटेज कॉलम के अकॉर्डिंग हम आ, सेल वाउचर या परचेज वाउचर पे अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा जो है कैश और trade discount को हम अप्लाई कर सकते हैं, यानी आ, जो परसेंटेज कॉलम जो है इसमें क्या होता है, इसमें डायरेक्टली एक कॉलम आ जाता है हमारे पास परचेज या सेल में, जिसमें हम विदाउट discount का लेजर क्रिएट करें discount को माइनस कर सकते हैं। कैश और trade discount में क्या होता है, इसको हम अलग से कैश trade discount अगर हमें दिखाना पड़ जाए तो इसमें हमें कैश और trade discount का जो है लेजर बनाना पड़ता है। लेकिन एक होता है तीसरा discount, discount on total amount. कई बार ऐसा हो जाता है कि जो भी हमारा बिल बना है, चाहे वो परचेज हो सेल हो, उसकी टोटल अमाउंट पर अगर हमें कोई discount दिया जा रहा है या लिया जा रहा है तो उस कंडीशन में हमें टोटल अमाउंट पे जो discount लगाया जाता है उसका तरीका अलग है। यहाँ पर भी discount लेजर बनेगा, लेकिन जो कैश और trade discount का लेजर होता है उससे थोड़ा अलग बनता है। इन तीनों तरीकों को हम वन बाय वन समझेंगे बाय प्रैक्टिकल। तो चलते हैं अपने Tally Prime में और हम आ गए अपने Tally Prime में। और Tally Prime में सबसे पहले ट्रांजैक्शन करने के लिए हम वाउचर में आएंगे, क्योंकि सेल की हम एंट्री करने वाले हैं। तो यहाँ पर सेल लेजर जो है, सेल वाउचर जो है हम एक्टिव करेंगे। एफ एट की प्रेस करेंगे यहाँ से, तो हमारा सेल वाउचर जो है वो ओपन हो जाएगा। वैसे हम सेल की ट्रांजैक्शन आपको करना सिखा चुके हैं। पहले हम अपनी ट्रांजैक्शन को थोड़ा समझ लेते हैं। पहली ट्रांजैक्शन जो है sold following goods for cash Delhi. Delhi में आप सामान बेच रहे हो, ये इसका बिल नंबर है। और यहाँ पर चार एचपी के लैपटॉप है डबल वन डबल वन और जो कि पैंतालीस हजार के हिसाब से है, यहाँ पर टेन परसेंट discount है इस पे। ऐसे ही यहाँ पर डबल टू डबल टू जो है मॉडल है लैपटॉप के सिक्स जो कि डेल के हैं, उनका रेट ये है जो कि ट्वेल्व परसेंट discount पर है। इसको हम जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है यानी फर्स्ट जो टाइप है यानी परसेंटेज कॉलम के अकॉर्डिंग आपको करके दिखाने वाले हैं। नेक्स्ट की अगर बात करें, नेक्स्ट में अलग से दिखाया हुआ है cash discount, यानी इसको हम cash discount अप्लाई कराएंगे। यहाँ पर यहाँ पर हम trade discount अप्लाई कराएंगे और यहाँ पर टोटल अमाउंट का, यानी जो यहाँ पर हमने ले रखे हैं तीन टॉपिक, इनके अकॉर्डिंग सभी आ, इनके अकॉर्डिंग हमने अलग-अलग जो है ट्रांजैक्शन बना रखी हैं। तो पेशेंस रखें, आपको सभी ट्रांजैक्शन को हम वन बाय वन सोल्व करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम फर्स्ट ट्रांजैक्शन को सोल्व करते हैं, जो कि हमने करना है सेल वाउचर में और परसेंटेज कॉलम के अकॉर्डिंग हमने इसको अप्लाई कराना है। तो आते हैं अपने Tally Prime में, यहाँ पर हमारा सेल वाउचर जो है वो ऑन है। यहाँ पर एंटर करेंगे, सॉरी यहाँ पर पहले बिल नंबर डालेंगे हम, जो हमारा बिल नंबर है वो है चौदह जीरो एक यानी वन फोर जीरो वन, ठीक है। और इसको एंटर करेंगे, पार्टी नेम में कैश है क्योंकि पहली एंट्री जो कैश की है, यहाँ पर एंटर करेंगे, कंट्रोल ए करके एक्सेप्ट। और यहाँ पर आपको ध्यान देना है, यहाँ पर आपको दिल्ली सेलेक्ट करना है क्योंकि आईजीएसटी हमने यहाँ पर लगाना है। उसके बाद यहाँ पर रेगुलर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर कोई आप जीएसटी नंबर अप्लाई करा देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सेल लेजर और यहाँ पर अब आइटम क्या है, मेरे पास लैपटॉप है, कौन कौन सा है, डबल वन। और पहले अब देखो ये जो आया हुआ है यहाँ पर डिस्काउंट, ये जब मैंने परचेज के जब ऑन किया था तो ऑलरेडी यहाँ पर आ चुका है। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाऊं यहाँ पर, यानी इस डिस्काउंट की हम बात कर रहे हैं। अगर ये नहीं ऑन हो रहा है तो मैं आपको बता देता हूँ आपको कैसे ऑन करना पड़ेगा। पहले यहाँ पर क्वांटिटी हम चार डाल लेते हैं। यहाँ पर रेट, रेट क्या है हमारा पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार हमने यहाँ पर डाल दिया। अब देखो यहाँ पर मुझसे डिस्काउंट पूछ रहा है। अब आप ये कहोगे आपका कैसे आ गया, ये हमने पहले से ऑन कर रखा है, मैं आपको ऑन करना भी सिखा देता हूँ। आपने कीबोर्ड से प्रेस करना है एफ इलेवन, क्या प्रेस करना है एफ इलेवन, और यहाँ पर आपने सो मोर फीचर पे आप ऑन कर देना। और यहाँ पर थोड़ा जहाँ पर मेरा कर्सर है मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा use discount column in invoice, ठीक है, चाहे वो परचेज हो या सेल हो, दोनों पे अप्लाई होता है। अब ये देखो यहाँ पर यस है, अगर मैं इसको नो कर देता हूँ, मैंने यहाँ पर नो कर दिया और इसको मैं कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब आप देखना यहाँ पर कोई डिस्काउंट मुझे नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अब मुझे वो यहाँ पर शो कराना है तो क्या क्या करेंगे हम, वही कीबोर्ड से F eleven, F eleven press करना है, ध्यान रहे। और यहाँ पर इस वाले फीचर को हम कर देंगे यस, तो यहाँ पर हमने इसको आ, करना है यस, जो भी इनवॉइसेस का डिस्काउंट है, ठीक है, इसको हमने यस कर देना है। एक बार मैं इधर करके दिखा देता हूँ हमने किसको ऑन किया है, ठीक है। और यहाँ पर कंट्रोल ए से एक्सेप्ट, तो यहाँ पर हमारा ये कॉलम आ चुका है। तो इसमें करना क्या है, कुछ नहीं करना, आपने यहाँ पर सबसे पहले क्वांटिटी डालनी, यहाँ पर रेट डालना। अब यहाँ से वो पूछ रहा है कि भाई कितना डिस्काउंट आप इस पे अप्लाई कराना चाहते हो। ये कैश और trade discount नहीं है, ये कॉलम वाइज डिस्काउंट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखना एक लाख अस्सी हजार रुपये है आपके पास अमाउंट और इस पे डिस्काउंट जो है वो टेन परसेंट है, ठीक है। तो क्या यहाँ पर अगर हम टेन परसेंट लगाते हैं क्या वो माइनस हो जाएगा? बिल्कुल होगा। अभी आप देखना जैसे हमने एंटर किया तो यहाँ पर देखो कि टेन परसेंट अमाउंट जो है वो माइनस हो चुका है, यानी एक लाख बासठ हजार यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। ऐसे हम दूसरा अप्लाई करेंगे यहाँ पर। हाँ देखो ये जो डिस्काउंट आया हुआ इसके बारे में बाद में बात करेंगे, ये कैश और trade discount के बारे में है। एक लैपटॉप और है हमारे पास डबल टू डबल टू और इसके सिक्स यूनिट हैं और रेट क्या है इसका, रेट जो है अठावन हज़ार बारह परसेंट, अठावन हज़ार।
58,000 और discount कितना है 12%। तो क्या discount यहाँ पर अप्लाई होगा 12%? बिल्कुल होगा, 12 हमने डाला और यहाँ पर एंटर किया तो अब आप देखो यहाँ पर आपका जो है अमाउंट शो हो रहा है, ठीक है, यानी मतलब डिटेक्ट हो चुका है। तो इस प्रकार आप परसेंटेज कॉलम के अकॉर्डिंग भी discount लगा सकते हो। यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का discount लेजर बनाने की आवश्यकता नहीं है। अब जो जो इसकी रिक्वायरमेंट है यहाँ पर आप आईजीएसटी, सीजीएसटी जो भी आप लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर हमारा आईजीएसटी लगेगा, ठीक है। और यहाँ पर एंटर और इसको एक्सेप्ट करते हैं। अगर आप इसका प्रिंट कराना चाहते हो, अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पर आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर करंट प्रिंट पे क्लिक करेंगे। करंट प्रिंट, तो जैसे आपने यहाँ पर क्लिक किया तो यहाँ पर आ, इसका प्रीव्यू देखना है फिलहाल तो हमने, तो प्रीव्यू पे हम क्लिक करते हैं। तो आप यहाँ पर ध्यान से देखो तो यहाँ पर हमें discount का कॉलम अलग से नजर आ रहा है, जिसमें दिखाया गया है डबल वन डबल वन laptop पे टेन परसेंट है और डबल टू डबल टू पे बारह परसेंट है, जो कि डिटेक्ट भी हो चुका है। उसके बाद आईजीएसटी की अमाउंट भी हमें दिखाई दे रही है चौरासी हज़ार समथिंग, और इसके अंदर ये टोटल भी होके अलग-अलग हमें शो हो रहा है। तो इस प्रकार हम discount अप्लाई करा सकते हैं कॉलम परसेंटेज के अकॉर्डिंग। एक्सकेप करते हैं और इसको कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया। वो पूछ रहा है क्या आप इसका ई बिल लेना चाहते हो? नो, ठीक है, ये एक्सेप्ट हो गया। अगर आप इसको देखना चाहते हो कीबोर्ड से पेज अप की प्रेस कर देना तो आपको ये दिखने लग जाएगा, ठीक है। कंट्रोल ए एक्सेप्ट। अब नेक्स्ट ट्रांजैक्शन भी देख लेते हैं। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन है हमारे पास जो कि है sold the following goods for cash Haryana, और जिसमें टेन एसर के मॉनिटर हैं डबल थ्री डबल थ्री और यहाँ पर डबल फोर डबल फोर पंद्रह ए ओ सी के मॉनिटर हैं जिसपे आठ परसेंट नौ परसेंट हमारा cash discount है। क्या discount है? कैश। यहाँ पर दिखा दिया गया है कि cash discount है। देखो यहाँ पर जो मैंने ये वाला ट्रांजैक्शन आपको करके दिखाई है, जानबूझ के हमने आपको परसेंटेज कॉलम के अकॉर्डिंग आपको करके दिखाई है। अगर आपको cash discount या trade discount दिखाना हो तो आप जो परसेंटेज कॉलम में वो आप नहीं दिखा सकते। तो इसको हम कैसे दिखाएंगे तो उसको देखते हैं। सबसे पहले हम ट्रांजैक्शन करते हैं। मॉनिटर है डबल थ्री डबल थ्री सात हज़ार के हिसाब से, तो यहाँ पर एंटर, सॉरी बिल नंबर हम लगा देते हैं। बिल नंबर है वन फोर जीरो टू, तो यहाँ पर वन फोर जीरो टू और एंटर। यहाँ पर पार्टी हमने कैश में सेलेक्ट, सॉरी सॉरी यहाँ पर हमने कैश में सेलेक्ट किया ना इसको, तो हम यहाँ पर कैश सेलेक्ट करेंगे। कंट्रोल है यहाँ पर, और यहाँ पर आपने हरियाणा ही सिलेक्ट रखना है और रेगुलर यहाँ पर जीएसटी नंबर जो आपका अप्लाई होगा वो आप यहाँ पर लगाएंगे। उसके बाद सेल, और उसके बाद यहाँ पर क्या खरीदा हमने, monitor, monitor double three double three. अब एक बात ध्यान रखें, ये कितने हैं, टेन है, कि सेवन थाउजेंड के हिसाब से है। अब यहाँ वाला जो discount वाला कॉलम है इसमें आपने कोई discount नहीं लगाना है, इस बात का आपने ध्यान रखना है। तो इसका discount कहाँ लगेगा, एंटर करते हैं, इसका discount लगेगा यहाँ पर, कहाँ पर, ये वाला discount. अब आप ये कहोगे कि ये discount आया कहाँ से, इसको हमने ऑन कर रखा है। अगर आपका ना ऑन हो रहा हो तो हम बताते हैं कैसे ऑन होगा। कीबोर्ड से प्रेस करना है एफ ट्वेल्व, अब की बार एफ ट्वेल्व प्रेस करना है, ध्यान रहे एफ इलेवन नहीं एफ ट्वेल्व। यहाँ पर जहाँ पर मेरा कर्सर आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, मैं थोड़ा जूम करता हूँ, यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको provide cash slash trade discount, ये हमने यस कर रखा है, ठीक है, आपको दिखाई दे रहा होगा। इसको हमने यहाँ पर यस किया हुआ। अगर हम इसको नो कर देते हैं और अब आपको दिखाते हैं कंट्रोल ए एक्सेप्ट, तो यहाँ पर वो हमें नहीं दिखाई देगा। एक मिनट रुको, जैसे मैं एंटर करूंगा तो आगे ये ऐसे कंटिन्यू हो जाएगा, अब वो ऑप्शन हमें नहीं दिखाई दे रहा है। तो यदि हमें कैश और trade discount किसी ट्रांजैक्शन पे दिखाना पड़ जाए तो हमें यहाँ पर, मतलब जहां पर मेरा आपको कर्सर है, यहाँ पर आपको discount को एक्टिव करना होगा। तो discount को एक्टिव करने के लिए हम क्या करेंगे, कीबोर्ड से प्रेस करेंगे एफ ट्वेल्व और यहाँ पर जो प्रोवाइड ट्रेड और cash discount ऑप्शन है इसको हमने कर देना है यहाँ पर यस। क्या कर देना है, यस कर देना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यस कर देना है, ठीक है, हमने किया यस और उसके बाद कंट्रोल ए से एक्सेप्ट। जैसे मैंने यस किया तो आप देखो यहाँ पर ये ऑप्शन हमें discount का नजर आने लग जाता है। अब, अब देखो बात बिल्कुल समझने की है, ध्यान से देखना इस चीज को। यहाँ पर यानी जो डबल थ्री डबल थ्री, अ, जो मॉनिटर है इस पे कितना परसेंटेज है हम देख लेते हैं पहले, एट परसेंट है। मैंने यहाँ पर एट परसेंट लगाया और यहाँ पर आप अमाउंट देख लो सेवन थाउजेंड है, सॉरी सेवेंटी थाउजेंड। यहाँ पर जैसे मैंने एट परसेंट लगाया, लगाने के बाद मैं एंटर करूंगा तो यहाँ पर मुझे अमाउंट छप्पन सौ जो है पाँच हज़ार छः सौ वो सौ हो चुकी है, लेकिन ये जो है माइनस नहीं हुई है अभी तक। देखो ये माइनस नहीं हुई है, इसको माइनस कराने, इसको कैसे माइनस कराना होगा अभी वेट करें, देखते हैं। नेक्स्ट मॉनिटर एक और है मेरे पास, उसकी भी एंट्री कर लेते हैं और उसकी, आ, उसकी यूनिट जो है हमारे पास वो है फिफ्टीन, फिफ्टीन है और रेट जो है वो है rate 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 आठ हज़ार दो सौ रुपये, नाइन परसेंट discount. तो यहाँ पर, यहाँ पर मेरे पास नेगेटिव स्टॉक आ रहा है, यानी मैं पंद्रह नहीं बेच सकता। यहाँ पर हम ग्यारह बेच रहे हैं भाई इसको, सॉरी इसको मैं ग्यारह कर रहा हूँ यहाँ पर क्योंकि नेगेटिव स्टॉक आ गया मेरे पास। तो यहाँ पर हम ग्यारह बेच रहे हैं और जो कि रेट है, रेट जो है हमारे पास वो है, अ, आठ हज़ार दो सौ। तो हम यहाँ पर आठ हज़ार दो सौ करेंगे, ठीक है। और अब इसका भी यहाँ पर हमें discount देना है, ठीक है। कितना discount है, यहाँ पर discount है नाइन परसेंट, इसको मैं पहले इलेवन कर देता हूँ।
तो इसका जो है नाइन परसेंट है। अब मैंने यहाँ पर नाइन परसेंट भी लगा दिया और एंटर किया तो यहाँ पर इसकी अमाउंट भी आ चुकी है। आप ध्यान से देखो यहाँ पर दोनों discount की अमाउंट जो है हमें शो हो रही है, लेकिन ये अमाउंट अभी माइनस नहीं हुई है, देखो नहीं होगी। तो इसको माइनस कराने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये जो लाइनिंग है टोटल वाली इसको क्रॉस करना पड़ेगा। क्रॉस करने के बाद यहाँ पर अब आपको discount का लेजर अगर बना हुआ है आपके पास तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बना हुआ है तो आपको बनाना पड़ेगा। लेकिन जो कैश और trade discount का लेजर्स है वो कुछ अलग तरीके से बनाया जाता है, इसलिए मैंने पहले से नहीं बना रखा, तो मैं आपको बनाना भी सिखा देता हूँ। जो कैश और trade discount का लेजर्स है वो अलग तरीके से बनता है। तो अल्ट प्लस सी प्रेस करेंगे हम यहाँ पर, यहाँ पर हमने discount, ठीक है, और discount के बाद हम लिख देते हैं कैश, पहचानने के लिए ये तो, और ट्रेड, ठीक है। और ये जो है अब आपको ये देखना पड़ेगा रिसीव है या अलो है। मैं एक बात बता दूं, यदि आप परचेज के दौरान discount, अ, मतलब अप्लाई कर रहे हो तो वो आपका discount रिसीव होगा। और अब आप, अ, सेल के दौरान अगर आप discount अप्लाई कर रहे हो तो ये discount अलो होगा, आप छूट दे रहे हो अगले को, मतलब आप सस्ते में सामान बेच रहे हो, यानी यहाँ पर आप discount अलो कर रहे हो या discount रिसीव नहीं है, तो यहाँ तो आप या तो discount पेड लिख लो इसको आप, या discount अलो, ठीक है, ये आपको मेंशन करना पड़ेगा। अब अंडर में किसके आएगा ये, ठीक है, अंडर में आएगा ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस, किसके आएगा, इनडायरेक्ट एक्सपेंस। अगर ये रिसीव होता तो इनडायरेक्ट इनकम आता। जैसे मैंने इसको अप्लाई किया, अब यहाँ पर लेजर टाइप, ये बात ध्यान से रखें, लेजर टाइप में क्या आएगा, discount, क्या आएगा, discount. ये सबसे जरूरी बात है, चाहे आप यहाँ पर पेड लिखो या ना लिखो, आप यहाँ पर कोई कैश trade discount लिखो या ना लिखो, मतलब पहचानने के लिए आप जो मर्जी लिख लो, लेकिन यहाँ पर आपको discount लेजर टाइप में discount आपको लगाना पड़ेगा। उसके बाद इसको एक्सेप्ट, जैसे मैंने इसको एक्सेप्ट किया यहाँ पर, और यहाँ पर इसका नाम आ चुका है, और यहाँ पर देखना इसकी जो अमाउंट है हमें यहाँ पर माइनस में शो होने लग गई है तेरह हजार सात सौ अठारह रुपये, और जो कि इस अमाउंट में से माइनस भी हो चुकी है, क्योंकि टोटल अमाउंट तो है एक लाख साठ हजार दो सौ रुपये, और यहाँ पर माइनस होने के बाद मेरे पास आ गई है एक लाख छियालीस हजार चार सौ बयासी रुपये। तो ये कैसे हुआ, जो हमने कैश और trade discount लगाया है वो, यानी जो यहाँ पर एट परसेंट नाइन परसेंट वो अब जाके हमारा माइनस हुआ है। अब इसको करते हैं एंटर, और यहाँ पर जो भी जीएसटी लगना है आपका सी जीएसटी या जीएसटी, यहाँ पर सी जीएसटी लगेगा, तो अब यहाँ पर हम इसको लगा अप्लाई करते हैं और एस जीएसटी, ठीक है, एंटर। और इसका भी अगर आप प्रिंट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। उसके बाद एक्सेप्ट, एक्सेप्ट, और ये हमारी दूसरी ट्रांजैक्शन भी हो चुकी है।
उसके बाद नेक्स्ट है थर्ड ट्रांजैक्शन, इसमें देखो दिखाया गया है trade discount. अब यहाँ पर cash discount है और यहाँ पर trade discount है। अब इसकी एंट्री कैसे होगी, same to same cash discount की तरह ही होगी, लेकिन हम कैसे पता करेंगे कि ये cash discount है trade discount है? देखो एक सिंपल सा तरीका है, अगर खाली discount लिखा हुआ है, वो उसमें नहीं बताया है कैश है या ट्रेड है, तो आप उसको कैश और उधार से समझ सकते हो। मतलब जो trade discount है वो कैश पे हो ही नहीं सकता, और जो नगद cash discount है वो हमेशा कैश वाली एंट्री पे ही होता है। बस यही फर्क होता है इसमें कि trade discount उधार पे अप्लाई हो जाता है और कैश पे भी हो जाता है, लेकिन उसको मेंशन करना पड़ता है। अगर मेंशन नहीं किया हुआ है, ओनली discount है, तो वो और नगद की एंट्री है, क्या है, नगद की एंट्री है, तो आप उसको कैश मानेंगे। अगर आप उधार की एंट्री अप्लाई कर रहे हो, यदि आप उधार की एंट्री पे अप्लाई करा रहे हो तो वो trade discount होगा। वैसे इन दोनों का लेजर एक ही बनता है, मैंने अभी आपको दिखाया, चाहे जिस मर्जी में कर देना वो discount उसी में जाएगा। अब इसको देख लेते हैं, वैसे तो सेम टू सेम है, फिर भी थोड़ा दिखा देते हैं आपको। तो यहाँ पर हमारे पास है 90 कीबोर्ड हमने डबल फाइव डबल फाइव के खरीदे हैं। तो यहाँ पर उधार की एंट्री है राहुल से, ऑलरेडी हम राहुल का लेजर्स बना चुके हैं। तो यहाँ पर हम राहुल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसको एक्सेप्ट और इसको एक्सेप्ट कर लेंगे क्योंकि ऑलरेडी फीड है सब कुछ डिटेल। और यहाँ पर जो है कीबोर्ड है डबल फाइव डबल फाइव और नाइन्टी पीस हैं। और रेट क्या है, रेट हम देख लेते हैं एक बार। रेट है छः सौ पचास रुपये, बारह परसेंट, छः सौ पचास रुपये। लेकिन आपको यहाँ वाला discount अप्लाई नहीं करना है, कॉलम वाला, ठीक है। कौन सा अप्लाई करेंगे हम यहाँ पर, बारह परसेंट यहाँ वाला अप्लाई करेंगे, तो बारह परसेंट हमने यहाँ पर लगा देना है, ठीक है। उसके बाद कीबोर्ड अगेन एक और है मेरे पास डबल सिक्स डबल सिक्स, और इसकी जो क्वांटिटी है फिफ्टी है और इसका रेट जो है वो है सात सौ अस्सी रुपये, सात सौ अस्सी रुपये। और discount कितना है, discount है पंद्रह परसेंट, तो यहाँ पर पंद्रह परसेंट। अब देखो यहाँ पर ये अमाउंट तो आ चुकी है, लेकिन यहाँ पर जो है अभी माइनस नहीं हुआ है। आप ध्यान से देखो यहाँ पर माइनस नहीं हुआ है, तो माइनस कैसे होगा, अभी आप देखना, एंटर करेंगे और यहाँ पर आपने वही कैश और trade discount जो है वो पेड वाला सेलेक्ट करना है। जैसे मैंने सेलेक्ट किया तो यहाँ पर देखो बारह हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये वो जो है माइनस हो चुके हैं। तो इस प्रकार हम कैश और trade discount को अप्लाई कर सकते हैं। कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अगर उधार की एंट्री है तो उसे हम trade discount बोलते हैं, अगर नकद की एंट्री है तो उसे हम cash discount बोलते हैं, और कोई फर्क नहीं है, ज़्यादा कंफ्यूज मत हो। नेक्स्ट है हमारे पास ट्रांजैक्शन, इसको पहले एक्सेप्ट कर लेते हैं। और इस पे कौन सा जीएसटी लगेगा, ये पंजाब से थी तो आईजीएसटी लगेगा, कौन सा लगेगा, आईजीएसटी, ठीक है। और इसको हम कर लेते हैं एक्सेप्ट, ठीक है। और ये एक्सेप्ट, हाँ यहाँ पर क्या आएगा, न्यू रेफरेंस आएगा। जब हम कोई उधार में सामान बेचते हैं, खरीदते हैं, तो अगर नया बिल है तो वो न्यू रेफरेंस आता है, अगर पेमेंट अगर दूसरे के अकॉर्डिंग हो रही है तो वहाँ पर अगेंस्ट रेफरेंस आता है। लास्ट वीडियो में मैं इस चीज़ को समझा चुका हूँ बहुत अच्छे तरीके से।
इसको नो करेंगे यहाँ पर। अब नेक्स्ट है हमारे पास लास्ट एंट्री। इसमें बताया गया sold the following goods to Seema after 12% discount on total amount. भाई यहाँ पर देखो, यहाँ तो हमें बता दिया गया था कि इस पे इतना परसेंट discount है, यहाँ पर हमें बताया नहीं है कि एचपी के लैपटॉप माउस पे कितना discount और डेल के माउस पे कितना discount है। बस ये बता दिया गया कि जो टोटल अमाउंट होगी ना उस पे 12% discount है, और ये आफ्टर जीएसटी बिफोर जीएसटी ये आपको बिल में मेंशन करना होगा। फिलहाल यहाँ पर ये टोटल अमाउंट पे है तो आफ्टर जीएसटी है, तो इसको हम कैसे अप्लाई कराएंगे ये बात भी समझने की है। अक्सर गलती कर देते हैं टोटल अमाउंट पे जीएसटी लगाने में। तो यहाँ पर बिल नंबर आ गया हमारा और यहाँ पर सीमा को हम सिलेक्ट कर लेते हैं, कंट्रोल ए, यहाँ पर भी कंट्रोल ए, सेल, और यहाँ पर क्या खरीदा हमने, सॉरी बेचा है, एचपी के माउस बेचे हैं, ठीक है, वन टू थ्री जो कि मॉडल नंबर है, ठीक है, माउस वन टू थ्री, और यहाँ पर क्वांटिटी है I think fifty, fifty है पाँच सौ दस रुपये के हिसाब से, पाँच सौ दस रुपये के हिसाब से आप बेच रहे हो। तो यहाँ पर आपको कोई discount नहीं लगाना है। अब आपको यहाँ पर भी कोई discount नहीं लगाना है, तो कहाँ लगेगा अभी देखते जाना। यहाँ पर माउस एक और आएगा हमारे पास, एक माउस और है और उसकी क्वांटिटी हमारे पास सिक्सटी, साठ, और रेट क्या है, रेट है चार सौ, छः सौ चालीस रुपये, छः सौ चालीस रुपये। अब देखो ना तो हमने कॉलम वाइज परसेंटेज दी कोई discount की, ना हमने यहाँ पर trade discount या cash discount में कोई discount दिया। अब discount लगेगा कैसे, अभी पहले आप इसका जीएसटी लगाओ, सी जीएसटी एस जीएसटी लगेगा यहाँ पर क्योंकि लोकल से है, तो यहाँ पर सी जीएसटी भी काउंट हो गया और यहाँ पर एस जीएसटी भी काउंट हो गया। हाँ, ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान देनी होगी, अगर आपको बिफोर जीएसटी बोला गया है तो पहले discount लगाएंगे, अगर आफ्टर जीएसटी बोला गया है तो आप जीएसटी लगाने के बाद आप discount लगाएं। अब हम यहाँ पर जो है discount का लेजर सेलेक्ट करेंगे, लेकिन अक्सर गलती क्या करते हैं कि जो हमने ऑलरेडी discount का लेजर अभी बनाया था ना, तो उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर ये रहा discount पेड, तो मैंने ये सिलेक्ट कर लिया तो यहाँ पर कुछ आया ही नहीं। फिर ये सोचते हैं कि यहाँ पर शायद टेन परसेंट या जो भी ट्वेल्व परसेंट है वो लिखने से आ जाएगा, मैंने ये भी लिख दिया रेट में तो भी नहीं आया। यानी ये जो discount का लेजर है ये ओनली, अ, सिर्फ कैश और trade discount पे ही अप्लाई होगा। अगर आप टोटल अमाउंट पे अप्लाई कराना चाहोगे तो ये एप्लीकेबल नहीं होगा। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, अलग से एक discount बनाना होगा, discount लेजर हमें अलग से बनाना होगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर इसको करते हैं डिलीट और alt plus C, alt plus C, और अब आप ध्यान से देखना, अब discount का लेजर बनेगा दूसरा।
Discount और यहाँ पर आप पेड कर दो इसको, आप सिंपल पेड कर दिया आपने इसको, और ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस। लेकिन अब लेजर टाइप में क्या आएगा बताओ, क्या आएगा? अब लेजर टाइप में आएगा नोट एप्लीकेबल। क्या आएगा? Not applicable. यदि आपने यहाँ पर discount सेलेक्ट कर लिया तो ये नहीं अप्लाई होगा, ये बात आप ध्यान रखें। अब मैंने यहाँ पर जैसे मैंने ये सिलेक्ट किया, शायद ये 12% पहले से ही एक्टिव था, तो इसको पहले हम डिलीट करते हैं। तो कुछ इस प्रकार आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर 12% टाइप करूंगा, लेकिन 12% टाइप करने से पहले मैं आपको दिखाऊं इसका टोटल। यहाँ पर आप टोटल देखो, टोटल जो है पचहत्तर हज़ार चार सौ दो रुपये है। कितना है? पचहत्तर हज़ार चार सौ दो रुपये है। और अभी आप देखना, जैसे मैं यहाँ पर discount अप्लाई कराऊंगा टोटल अमाउंट पे 12%, यहाँ पर discount तो आ जाएगा, लेकिन उसके बाद देखना हुआ क्या है, ये discount घटने की बजाय यहाँ पर, सॉरी, ये discount जो है घटने की बजाय यहाँ पर जुड़ गया है, प्लस हो चुका है। ये आप देखो, अरे ये तो घटना चाहिए था। अगर आप चाहते हो कि ये माइनस हो जाए तो आपको यहाँ पर 12% जो है प्लस में नहीं, आपको माइनस में लगाना होगा। कैसे लगाना होगा? ऐसे। अभी आप देखना, अब एंटर करूंगा तो यहाँ पर जो अभी पहले अमाउंट प्लस में थी, अब वो माइनस में आ चुकी है 7000 समथिंग, और वो इसमें से माइनस भी हो चुकी है। तो इस प्रकार टोटल अमाउंट पे जो है discount लगाया जाता है। अब इसको आप करेंगे एक्सेप्ट, नरेशन देना चाहते हो दे सकते हो, यहाँ पर न्यू रेफरेंस, और इसको करते हैं एक्सेप्ट, और यहाँ पर नो। तो इस प्रकार हम सभी discount की जो है ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो आज हमने आपको सिखाया सेल वाउचर यानी सेल एंट्री पर discount को कैसे अप्लाई करते हैं। इन तीन तरीके से हम discount को अप्लाई करते हैं और हम आशा करते हैं कि इन तीन तरीकों को आप बड़े अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपको आज की वीडियो से कुछ नॉलेज मिली है, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, हो सके तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।